हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे josaa counselling के बारे में। राउंड वन का Seat Allotment रिजल्ट पब्लिश कर दिया गया है, तो आपने चेक कर लिया होगा कौन कौन सा Documents Required होगा, क्या एडमिशन प्रोसेस है, Counselling Process है, उसके बारे में बताने वाला हूँ। तो वीडियो में एंड तक बने रहना। इस वीडियो को देखने के बाद आपके कोई भी डाउट्स नहीं रहेंगे डॉक्यूमेंट से रिलेटेड। और फिर भी कोई डाउट रह जाते तो comment कर सकते हो। ये हमारा Counselling Form है जिसको फिल कर सकते हो और हम आपकी हेल्प कर देंगे काउंसलिंग में। अगर कोई भी Support हो चाहिए होगा आपको, हमारे टीम मेंबर्स आपको बात कर लेंगे। आपको कोई भी काउंसलिंग में दिक्कत होने वाला नहीं है, तो इसको जरूर से फिल कर लेना, कोई भी डाउट होगा तो। राउंड वन का Seat Allotment रिजल्ट आज 30 जून है और सुबह के 10 बजे पब्लिश कर दिया है, तो आपने चेक कर लिया होगा। ऑनलाइन रिपोर्टिंग करना है, फ़ी पेमेंट करना है, डॉक्यूमेंट अपलोड करना है और जो आपके वेरीफाइंग ऑफिसर होंगे, मतलब कि जो भी क्वेश्चन पूछते हैं आपके पोर्टल में, पोर्टल में लॉगिन करके चेक करना है। तो आपके पास 30 जून से 4 जुलाई का समय है, 4 जुलाई के शाम के 5 बजे तक का। और आपको फ़ीस पेड करना, सीट एक्सेप्टेंस फ़ी पे करना ज़रूरी है, सीट को एक्सेप्ट करना भी ज़रूरी है। 5 जुलाई को आपका लास्ट डे होगा रिस्पॉन्ड टू क्वेरी का। 4 जुलाई तक अपने सारे documents अपलोड कर देना। तो एक बार समझ लेते हैं इसके बारे में क्या प्रोसेस है। तो सबसे पहले जैसे ही आपका Seat Allotment रिजल्ट आया तो आप अपने जब पोर्टल पे लॉगिन करोगे तो आपको Seat Allotment हुआ होगा, तो initial seat allotment intimation slip आपके पास होगा, तो उसको डाउनलोड कर लेना है और साथ में प्रिंट करवा के रख लेना बाद में। अभी डाउनलोड कर लो पीडीएफ फॉर्मेट में। फिर स्टेप वन में सबसे पहले आपको क्या करना है, सीट को एक्सेप्ट करना है, फ्रीज, स्लाइड और फ्लोट। इसका मतलब ऑलरेडी आपको पता होगा, मुझे उम्मीद है कि इसका मतलब आपको पता होगा। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, documents अपलोड करने हैं, ठीक है। और उसके बाद थर्ड स्टेप में आपको सीट एक्सेप्टेंस फ़ी पे करना है। सीट एक्सेप्टेंस फ़ी पेड करना इसलिए ज़रूरी है कि अगर आप पेड नहीं करते हो तो आपके सीट को कैंसिल कर दिया जाएगा। तो कंफर्मेशन के लिए सीट एक्सेप्टेंस फ़ी पे करना है। ये जो फीस है ये आपके एन आई टीज़ या फिर आई आई टीज़ में एडजस्ट कर दिए जाएंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जो S C S T general P W D general E W S P W D O B C N C L P W D S C P W D और एस टी पी डब्ल्यू डी है, इनके लिए ट्वेंटी थाउजेंड है। और इसके अलावा जो अलग कैंडिडेट्स हैं, यानी कि अदर कैंडिडेट्स हैं, जैसे कि जनरल ओ बी सी और ई डब्ल्यू एस, उनके लिए फोर्टी थाउजेंड है, जिसमें से आपका चार हज़ार josaa का प्रोसेसिंग फ़ी है और चार हज़ार को डिडक्ट करके और आपके फ़ीस को आपके कॉलेज में कंफर्म मतलब कि एडजस्ट कर दिया जाएगा, कंफर्म कर दिया जाएगा कि वो एडजस्ट हो गया है। तो अभी के लिए एक तरह से कह सकते हो सिक्योरिटी मनी के तौर पे रखा जा रहा है। तो ये फीस जो है ये कॉलेज में एडजस्ट हो जाएगा, तो कोई टेंशन की बात नहीं है। अब देखो स्टेप फोर में ये है कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय जो भी आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे और जो ऑफिसर होंगे वो कोई भी क्वेरी अगर रेज करते हैं तो उसका आपको जवाब देना होता है। ऑनलाइन मोड में ही आपको जवाब देना है अपने पोर्टल पे और समय के अंदर। तो पोर्टल को लगातार चेक करते रहना। अगर आप जवाब नहीं दे पाते हो तो ऐसा भी होगा कि आपके सीट को फर्दर के लिए कैंसिल भी कर दिया जाएगा। तो वेरिफिकेशन के समय एक्टिव रखना अपने पोर्टल पे ही, सारी चीज़ें देखते रहना। और बता दूं आपको कि ऑनलाइन रिपोर्टिंग ही करना है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जब इंस्टीट्यूट में जाने का मौका आएगा तब आप इंस्टीट्यूट में जाओगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो आपका डन हो जाएगा तो सक्सेसफुली आप अपना पेड कर पाओगे।
जैसा कि देख सकते हो document verification done only for those candidate who have successfully paid the seat acceptance fee. Seat acceptance fee दोगे तभी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो ये इंपॉर्टेंट है। कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है वो देख लेते हैं हम लोग। तो सबसे पहले N I T, G F T I और ट्रिपल I T के लिए class twelfth marksheet certificate, class tenth marksheet, category certificate जो आपका S C S T O B C N C L general E W S है जो आपने फिल किया है, और ये एक अप्रैल 2023 के बाद का होना चाहिए। JEE main admit card, original certificate for P W D जो पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है, साथ में क्रॉस बैंक चेकबुक यानी कि एक चेक होगा आपके पास, उसको क्रॉस कर देना, उसका इमेज डाल देना या फिर बैंक पासबुक का इमेज डालना। आप अपना ही डालना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, अगर आपका नहीं है तो अपने फादर का डाल सकते हो। एक बार वो जो वेरीफाइंग ऑफिसर है उनसे एक बार पूछ लेना, वो भी आपको बता देंगे। और कोशिश करना अपना डालना अगर है तो। मेडिकल सर्टिफिकेट जो कि आपको josaa के जो फॉर्मेट है वहाँ मिल जाएगा, O C I O, P I O card अगर ज़रूरत पड़े तो, और पासपोर्ट। वैसे ये उन बच्चों के लिए होता है जो फॉरेन कैंडिडेट्स होते हैं। आई I T इसके लिए भी लगभग सेम ही है, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये ओवरऑल पूरा सर्टिफिकेट है जिसको आपको रेडी रखना है। कुछ बच्चे बोलेंगे कि बैंक पासबुक क्यों, तो मान लो कि अगर मान लो आपका फ़ीस रिफंड होना होगा तो वो रिफंड के लिए बैंक पासबुक लेते हैं। तो ये कुछ सर्टिफिकेट फॉर्मेट है जो कि आपको ऑनलाइन अपलोड करना होता है, फी पेमेंट करना होता है। मुझे उम्मीद है मैंने सब कुछ बता दिया है। कोई भी हेल्प चाहिए तो मेल भी कर सकते हो, Telegram Channel है ज्वाइन कर सकते हो वीडियोस के अपडेट के लिए। चैनल पे नए हो तो Subscribe कर लेना, वीडियो को लाइक और Share कर देना। Thank you for watching, thank you.